दोस्तों, एक बिगिनर ट्रेडर का सबसे बड़ा दुश्मन होता है ब्रोकरेज। वो कितना भी कोशिश कर ले, लेकिन ब्रोकरेज उसको प्रॉफिट में जाने नहीं देता है। फिर वो अकाउंट ओपन करने के लिए जीरो ब्रोकरेज वाले ब्रोकर को ढूंढता है। फिर उसके मन में काफी सवाल होते हैं कि क्या यहाँ सच में जीरो ब्रोकरेज लगेगा, अकाउंट खोलने के बाद कोई दूसरा चार्जेज वगैरह तो नहीं लगना शुरू हो जाएगा, इस ब्रोकर का ट्रेडिंग ऐप और वेब ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म तो सही है ना, उसमें क्या क्या फीचर है। तो दोस्तों, अगर आप भी Finvasia जिसका ट्रेडिंग ऐप आता है shoonya, अगर उसमें अपना अकाउंट खुलवाने की सोच रहे हैं और आपके मन में भी ये सारे सवाल आ रहे हैं तो आप बेफिक्र हो जाइए, क्योंकि आज मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करूंगा। आज Finvasia का ब्रोकरेज से लेके उसके मोबाइल ऐप में क्या क्या फीचर है, उसके वेब ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में क्या क्या फीचर है, ये सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक देखिएगा, नहीं तो हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट डिटेल आपसे मिस हो जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को Finvasia के ब्रोकरेज चार्ज के साथ सबसे पहले शुरू करते हैं, जानते हैं कि उसमें क्या क्या ब्रोकरेज चार्ज लगते हैं। दोस्तों, ब्रोकरेज समझने के लिए हम Finvasia के वेबसाइट पे आ गए हैं और यहाँ पे देखते हैं कि इनका किस चीज में कितना ब्रोकरेज लगता है। तो यहाँ पे इन्होंने जो फ्रंट पेज पे दे रखा है, zero brokerage on all intraday and delivery trades on NSE, BSE, MCX and NCDEX, यानी कि सारे सेगमेंट में इनका जीरो ब्रोकरेज है, कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं है। उसके अलावा अकाउंट ओपनिंग चार्ज की बात करें तो यहाँ पे कोई भी अकाउंट ओपनिंग चार्ज नहीं है। कॉल एंड ट्रेड की बात करें, कॉल एंड ट्रेड का मतलब हो गया कि अगर आप इनके कस्टमर केयर को कॉल करके आप कोई ट्रेड लेते हो या फिर कोई ट्रेड स्क्वायर अप कराते हो तो वो कॉल एंड ट्रेड हो गया। कॉल एंड ट्रेड का भी कोई चार्ज नहीं है, यहाँ पे भी आपको जीरो ब्रोकरेज है। उसके अलावा क्लियरिंग फीस हो गया, उसमें भी आपको बिल्कुल जीरो फीस लगेगा। अब एक बार यहाँ पे प्राइसिंग पे क्लिक करते हैं, उसके बाद में यहाँ पे देखते हैं कि इनका क्या यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे ब्रोकरेज कैलकुलेटर से भी कैलकुलेट कर सकते हो कि किस चीज में कितना ब्रोकरेज लग रहा है। अभी ब्रोकरेज कैलकुलेटर से भी कैलकुलेट करके सारे सेगमेंट देखेंगे। उससे पहले यहाँ नीचे आते हैं, नीचे में जो है आपका यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपको हर जगह जीरो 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 लिखा हुआ है। एक सिर्फ इनका डीपी चार्ज यानी डिपोजिटरी चार्ज, यानी कोई भी आप स्टॉक डिलीवरी में लेके जाते हो नेक्स्ट डे के लिए और उसके बाद अगर सेल करते हो नेक्स्ट डे करो या एक साल बाद करो, कभी भी करो, तो उसका नौ रुपये प्लस जीएसटी है। और यहाँ पे प्लेज और ऑन प्लेज चार्ज जो है वो आपको बीस रुपया लगेगा। उसके अलावा गवर्नमेंट चार्ज की बात करें तो गवर्नमेंट चार्ज गवर्नमेंट चार्ज लगभग सबका एक ही होता है। उसके अलावा यहाँ पे स्टाम्प ड्यूटी की बात करें तो ये भी लगभग सभी ब्रोकर का एक जैसा ही होता है। अब चलिए इनके ब्रोकरेज कैलकुलेटर पे एक बार कैलकुलेट करके देखते हैं कि क्या ब्रोकरेज कैसे क्या है। यहाँ जैसे मान लीजिए हम इक्विटी में कोई शेयर लेना है मेरे को जिसका प्राइस चल रहा है सौ रुपया और उसको मैंने बेचा एक सौ पाँच रुपये पे उस और कितना क्वांटिटी, सौ क्वांटिटी। तो यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो हमारा जो टोटल कॉस्ट लगेगा वो तीन रुपया उनचास पैसा लगेगा। और इसमें ब्रोकरेज बिल्कुल आपका जीरो है। ये एसटीटी चार्ज वगैरह ये जो भी चीजें हैं ये गवर्नमेंट चार्ज है। अब आगे देख लेते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन में। यहाँ कोई फ्यूचर हम बाई करते हैं सौ रुपए में और उसको बेचते हैं एक सौ पांच रुपए में, उसका भी क्वांटिटी हम कर देते हैं सौ और यहाँ पे हम करते हैं कैलकुलेट, तो देखिए हमारा फ्यूचर भी बाई और सेल दोनों का मिला के एक रुपया पचपन पैसा का कॉस्ट पड़ेगा। और अगर वही ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन पे आप यहीं पे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अठारह रुपये दस पैसा का आपको चार्ज देना पड़ेगा, जिसमें आपका ब्रोकरेज नहीं है, ये ब्रोकरेज आपका बिल्कुल जीरो है। अब चलिए इनका देख लेते हैं करेंसी में। करेंसी में भी अगर आप यहाँ पे सौ रुपये पे बाई करते हैं, एक सौ पाँच रुपये पे सेल करते हैं और सौ क्वांटिटी, और यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पे भी आपका बिल्कुल जीरो ब्रोकरेज है और आपका टोटल जीरो रुपये तेईस पैसे का चार्ज लगेगा फ्यूचर में। वही अगर ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन में आठ रुपये उनचास पैसे का चार्ज लगेगा। और अगर कमोडिटी की बात करें तो यहाँ पे वही सौ रुपये का हम बाई किए, एक सौ पाँच का सेल किए और सौ क्वांटिटी, और यहाँ कैलकुलेट पे क्लिक किए तो यहाँ पे भी देखिए कोई ब्रोकरेज, कहीं भी आपको ब्रोकरेज देने की जरूरत नहीं है, कहीं भी आपका कोई ब्रोकरेज लग नहीं रहा है। और यहाँ पे आपका टोटल कॉस्ट आ जाएगा एक रुपये इक्यासी पैसे का फ्यूचर में। और वही ऑप्शन की बात करें तो आपका लग जाएगा सत्रह रुपये अठारह पैसा। तो दोस्तों कंफ्यूज होने की बिल्कुल बात नहीं है, यहाँ पे आपको कोई भी ब्रोकरेज नहीं लगता और यहाँ पे कोई भी हिडन चार्ज भी नहीं है जो कि आप अकाउंट खुलवाएंगे और अकाउंट खुलवाने के बाद में आपका कोई चार्ज लगेगा। यहाँ पे कोई भी चार्ज आपका लगने वाला नहीं है, बिल्कुल जीरो है। अकाउंट खुलवाने से लेकर आपका ट्रेडिंग तक हर चीज में आपका जीरो ब्रोकरेज ही लगना है। बस वही दो चार्ज था, एक था डीपी चार्ज और एक था प्लेज अनप्लेज चार्ज, वही लगना है। उसके अलावा कोई चार्ज आपको देने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। अब चलिए दोस्तों Finvasia का जो ट्रेडिंग ऐप आता है जिसका नाम shoonya है, उसका मैं आपको एक बार डेमो दे दे रहा हूँ ताकि आपको पता चल सके कि इसके ऐप में क्या क्या फीचर है। तो सबसे पहले हमने ऐप ओपन कर लिया है। ऐप में यहाँ पे सबसे पहले आता है वॉच लिस्ट। वॉच लिस्ट के बाद में यहाँ पे एनालिटिक्स आता है। एनालिटिक्स में इनका बेसिक स्कैनर वगैरह है थोड़ा बहुत। उसके बाद में आता है होम। होम पे आपको यहाँ पे पोर्टफोलियो दिख जाएगा, आपके जो भी इन्वेस्टमेंट है वो सब कुछ दिख जाएंगे, आपका कितना बैलेंस है वो दिख जाएगा, आपका क्या प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है ये सब कुछ आपको यहाँ पे होम पे दिख जाएगा। उसके बाद में आता है पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो में आपका यहाँ पे पोजीशन आ जाता है, यानी कि जो आपने आज ट्रेड किया वो सब कुछ आपको यहाँ पे दिखेगा। उसके बगल में होल्डिंग, वो सब कुछ यहाँ पे दिखेगा। उसके बाद में आ जाता है यहाँ पे ऑर्डर में, यहाँ पे all order, pending order, complete order, GTT, SIP और बास्केट ऑर्डर का भी यहाँ पे फैसिलिटी मिल जाता है। उसके अलावा बात करें तो यहाँ ऊपर फंड ऐड करने का ऑप्शन दे रखा है, यहाँ से आप डायरेक्ट फंड ऐड कर सकते हैं। और यहाँ हम लेफ्ट साइड में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़े बहुत फीचर आते हैं, जैसे मूवर्स, लूजर्स, ये सारे जो होते हैं वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। और उसके अलावा आपको यहाँ पे आईपीओ अगर कोई लॉन्च हो रहा है तो वो आईपीओ आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना ट्रेड बुक देख सकते हैं, लिमिट देख सकते हैं कि आपके पास कितना लिमिट अवेलेबल है। फंड ट्रांसफर करने के लिए आप यहाँ से कर सकते हैं, प्लेज यहीं से कर सकते हैं आप। उसके बाद ई डी आई एस, उसके बाद में setting, raise ticket, view report, referral, alert, calculator, exchange message, ये सब कुछ यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में दिख जाएगा। ये तो हो गया। उसके बाद में आपको यहाँ पे जैसे मैं दिखा देना चाहता हूँ, जैसे अगर आपको ऑप्शन चेन खोलना है तो यहाँ पे जैसे हम बैंक निफ्टी पे क्लिक करेंगे यहीं पे आ जाएगा ऑप्शन चेन का ऑप्शन। यहाँ पे हम ऑप्शन चेन खोलेंगे तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन चेन दिख जाएगा, जो कि हम पाँच, दस और पंद्रह स्ट्राइक देख सकते हैं। जैसे मेरे को पंद्रह स्ट्राइक ऊपर नीचे देखना है तो यहाँ पे पंद्रह पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे पंद्रह स्ट्राइक ऊपर नीचे मैं देख सकता हूँ। दोस्तों इनके मोबाइल ऐप में यही सब फीचर आते हैं। अब चलते हैं इनके वेब ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की तरफ, उसका भी मैं आपको एक बार डेमो दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको पता चल सके कि इनके वेब ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में क्या क्या फीचर आते हैं। दोस्तों इनके वेब ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का डेमो देने के लिए मैं इनके वेब ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे आ चुका हूँ। जैसे आप देखिए ये बिल्कुल दिखता तो बिल्कुल जेरोधा जैसा सेम है, लेकिन जेरोधा वाले सारे फीचर यहाँ आपको नहीं मिलेंगे। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे कोई भी आपको स्टॉक या ऑप्शन कुछ भी अगर ऐड करना है, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ H D F C bank add करता हूँ तो यहाँ H D F C bank equity आ गया, यहाँ पे ऐड करेंगे, इधर कहीं क्लिक करेंगे तो ये हो चुका है, यहाँ एच डी एफ सी आ गया। अब जैसे मेरे को एच डी एफ सी का चार्ट देखना है तो मैं यहाँ से चार्ट भी देख सकता हूँ। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, यहाँ पे जब भी आप चार्ट खोलेंगे आपका एक मिनट का ही खुलेगा, यहाँ पे सेव नहीं होता है। अगर अभी मैं इसको पाँच मिनट कर दूँ और दोबारा यहाँ से खोलूंगा तो खुलेगा पाँच मिनट पे ही, लेकिन अगर कभी भी मैं लॉग आउट करके दोबारा लॉग इन करूंगा तो एक मिनट पे ही खुलेगा, कोई भी मेरा चार्ट सेव नहीं होता है। ये हो गया। उसके अलावा जैसे मान लीजिए मेरा बैंक निफ्टी है, यहाँ से ऑप्शन चेन भी यहीं से डायरेक्ट देख सकते हैं। यहाँ पे पाँच दस पंद्रह तीनों का ऑप्शन आता है कि कितना स्ट्राइक प्राइस आपको देखना है, और यहाँ पे आपको चार्ट का ऑप्शन आ जाता है। उसके बाद में यहाँ पे चलते हैं तो यहाँ पे दिखता है डैशबोर्ड। डैशबोर्ड पे वही आपके सारे जो भी आपके होल्डिंग है या कोई भी अगर आपने पोजीशन ले रखा है वो सब कुछ यहाँ पे दिखेगा। उसके बाद में ऑर्डर है, आपने अगर कोई भी ऑर्डर आज लगाया तो वो यहाँ दिखेगा, जीटीटी ऑर्डर है तो यहाँ दिखेगा, ट्रेड बुक वगैरह ये सब कुछ है। यहाँ आप बास्केट ऑर्डर लगा सकते हैं, एसआईपी आपको यहाँ दिख जाएगा, म्यूचुअल फंड ऑर्डर यहाँ पे दिख जाएगा। और उसके बाद में आता है पोजीशन। पोजीशन में आपको यहाँ पे जो भी आपका आज का पोजीशन होगा वो यहाँ पे दिख जाएगा, या फिर आपने कभी कैरी फॉरवर्ड भी किया होगा तो वो आपको दिख जाएगा यहाँ पे। उसके बाद आता है होल्डिंग। होल्डिंग में जो भी आप स्टॉक या कोई भी निफ्टी भी या कुछ भी आप लेके जाते हो तो वो सब कुछ यहाँ पे आपको दिखने लगेगा। उसके बाद में आता है मार्जिन, यानी कि आपके पास कितना मार्जिन है ये सब कुछ आपको यहाँ पे दिख जाएगा। और एक अच्छी बात ये है दोस्तों कि आपके पास एक ही मार्जिन हर एक जगह काम करता है। यहाँ पे चाहे आप इक्विटी में काम कर लो, डेरिवेटिव में काम कर लो, एमसीएक्स में काम कर लो, कहीं भी काम कर लो, एक ही मार्जिन से आप ट्रेड कर सकते हो। यहाँ एनालिसिस में आपका यही है, इनका स्क्रीनर वगैरह है, मार्केट मूवर्स वगैरह, यही सब चीज़ यहाँ पे, लूजर गेनर, यही सब चीज़ है। ऑप्शन चेन आपको देखना है तो आप यहाँ से भी आप ऑप्शन चेन देख सकते हैं। यहाँ से आप वही फिर यहाँ से आपको चेंज करना पड़ेगा, ये सेट ऑटोमेटिक नहीं होता है। और यहाँ पे बास्केट मोड आता है जहाँ पे आप डायरेक्ट यहाँ से ही आप ऑर्डर लगा सकते हैं चुन चुन के। और एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ पे आपको कहीं भी बाई और सेल का बटन नहीं दिखेगा, बस यही ग्रीन और रेड देख के आपको करना पड़ेगा कि अगर रेड है तो यहाँ पे सेल होगा और ग्रीन है तो यहाँ पे बाई होगा। और ऑर्डर फॉर्म की बात कर ले तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिमिट ऑर्डर भी आता है, मार्केट ऑर्डर भी आता है, एसएल ऑर्डर भी आता है, एसएलएम भी आता है, एएमओ भी आता है, आफ्टर मार्केट ऑर्डर। और आप यहाँ से मार्केट डेप्थ भी देख सकते हैं, साइड में खुल जाता है। उसके अलावा यहाँ पे आपको मार्जिन वगैरह दिख जाएगा और यहाँ से आप ब्रोकरेज कैलकुलेट भी कर सकते हैं कि आपका इस ट्रेड पे कितना ब्रोकरेज लगने वाला है। देखिए इनका प्लेटफॉर्म तो सही है, इनके पास फीचर भी अच्छा खासा है, लेकिन बस यही एक दिक्कत आता है कि इनका फीचर हर टाइम उतना अच्छे से स्मूथली काम नहीं करता है, कभी कभी लैग आता रहता है इनके फीचर में। और अगर आप बिगिनर हैं, बिल्कुल ही छोटे क्वांटिटी से काम करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे खोल के अपना अकाउंट ट्रेड करके आप सीख सकते हैं। बस ये है, बहुत बड़े फंड से इसमें ट्रेड मत कीजिएगा, क्योंकि बीच में पहले ऐसा हुआ था कि लोगों के ट्रेड अपने आप ही इनके अकाउंट में लगने लगे थे और काफ़ी लोगों के पैसे उसमें चले गए थे, जो कि बाद में इन्होंने वापस किया, लेकिन सब लोगों का पैसा वापस नहीं कर पाए थे। तो दोस्तों ये था Finvasia shoonya trading platform का डिटेल्ड रिव्यू। एक आखिरी इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं आपको, मेरे इस चैनल पे बहुत ही जल्द स्टॉक मार्केट बेसिक से लेके एडवांस तक के सारे लर्निंग वीडियो सीरीज में आने वाले हैं, जिसमें आपको स्टॉक, ऑप्शन एंड फ्यूचर इन सब चीजों के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।